जारखंड राज्य करमचारी चैन आयोग का दफ्तर जिसका हमेशा से विवादों से नाता रहा है। आज ये दफ्तर किसी जील से कम नजर नहीं आ रहा। क्या है वज़ा बता रहे हमारे सहयोगी अजयलाल। आपसर आपसे मिलना नहीं चाहेंगे। पूरी तरह से ये गेट आफिस आवर में बंद रहता है। यहाँ सुरक्षा करमी बेसक रहते हैं लेकिन किसी को भी किसी अधिकारी से टाइम लेकर भी मिलना चाहें तो वो मिलने को तयार नहीं होते हैं। देखिए मैं आपको डेमो नहीं करा हुँ कि इस गेट पर अभी सिर्फ ताला बंद नहीं है। मैं जैसे को किगोने करूंगे सुरक्षा गार्ट मुझे घेर लें गे। मैं खोल लाए पूरी तरह से बंद रहता है। आप कितना भी हिमत लगा लेंगे कितनी भी कोशिश कर लेंगे आप नहीं मिल पाएंगे पूरी तरह से सनाटे में ये क्रमचारी चैन आजोग के दफ्तर में आधिकारी क्रमचारी तमाम लोग बैठेंगे लेकिन किसी को भी जैसा कि मैंने कहा यहां के सचीव से मिलने के भी भेजा, अपना नाम लिखा, मैं किस चैनल से आया हूँ वह भी लिखा, क्या काम है वह भी लिखा, लेकिन उधर से जो आदेश आया कि साहब नहीं मिलेंगे जानी कि क्रमचारी चैन आजोग पूरी तरह से अपनी बदनामी को और ज्यादा लगातार वक्त के साथ सामने आते हैं, कई भेकेंसी आती है, कई परकार के विबाद उत्पन होते हैं, उसमें कोई एक ऐसा अधिकारी हो जो की समय पर मीडिया से बात करें, अपनी बात कहने की स्थिती में हो, लेकिन जार्खंड राज क्रमचारी चैन आयोग में पूरी तरह से ऐसा लगता है, य इसे क्रमचारी चैन आयोग परिच्छा नहीं, बलकि नोट छापता है या फिर विदेश नीती तयार करता हो, पूरी तरह से रहस्य के परदे में यहां के अधिकारी और क्रमचारी काम करते हैं, करमन हिमन के साथ अजय लाल, निव जलेबन, राची